इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको इस तरीके से दिखाए देता है यूर पेमिंट कुड नोट भी प्रसीड तो यहां पर क्या दिक्कत रहती है यह मैं आपको बताने वाला हूँ के payment could not be proceed हो जाती है तो reason यहाँ पर क्या रहता है और यहाँ पर इसको हम कैसे solve कर सकते हैं जिसे के हमें आगे देखने के लिए ना मिले तो आप जो है अगर इन सब चीजों से permanently बचना शाते हैं तो एक चीज का use करिए आप के आप जो है यहाँ से online का payment यह अटा दीजे cash on delivery order करिए तो आपको इस तरीके से process नहीं आएगा कभी भी payment प्रसेट से लेट लेकिन अगर आप online करते हैं मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर किसी product को मैं में लेता हूँ ठीक है और यहाँ पर हम इस पर इस पर ही चलते हैं ठीक है यहाँ पर इस product को मैंने लिया और order प्रेस कर रहे हैं इससे पहले आप जो है payment method को चेक कर लिजेगा payment method आपका कौन सा चलता है वो आप चेक कर लिजेगा UPI ID है फोन पे है और आपका जो है card वगएरा है वो आप सब attach कर लिजे अगर जो आपकी payment में balance हो उसको ही try करिएगा and जो आप payment regularly करते रहते हैं उसको slide करिएगा जैसे phone पे हो गए आप और और भी वगएरा वगएरा हो गए तो उससे एक ये बारी में आप जो है pay कर दीजेगा order को ठीक है जब आप उस order को pay कर देगे तो आपको directly जो है payment कर टेगा and आपका order जो है आपका जो है order confirm होकर वो चल चल देगा ठीक है तो यह सीधा सा process रहता है इसका simple सा यहाँ पर यह process रहता है अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लेगी हो तो like कर दीजेगा और channel को subscribe कर दीजेगा